नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। इस वीडियो में हम जानेंगे pf विड्रॉवल के claim status payment under process के बारे में। वीडियो में आगे जाने से पहले आपको बता दें कि अगर आपको uan और pf से रिलेटेड और भी वीडियो देखनी है तो कुछ वीडियो की लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। साथ ही आप चैनल को विजिट करके इस तरह की और भी वीडियो देख सकते हैं। जब किसी ने pf विड्रॉवल के लिए क्लेम सबमिट किया होता है, तब वो EPF मेंबर पासबुक साइट में लॉगिन करता है, मेंबर आईडी सेलेक्ट करता है, उसके बाद व्यू क्लेम स्टेटस पर क्लिक करके क्लेम की डिटेल चेक करने जाता है। तब कुछ केस में टोटल अमाउंट अप्रूव्ड में अमाउंट लिखा होता है, क्लेम स्टेटस में पेमेंट under process लिखा होता है और रिमार्क्स में भी पेमेंट under process लिखा होता है। तो ऐसा क्यों होता है और कब तक हमारा पेमेंट बैंक में क्रेडिट होगा? pf विड्रॉवल के लिए जब कोई क्लेम सबमिट करता है, उसके बाद क्लेम स्टेटस में under process लिखा हुआ आता है। उसके बाद जब हमारा क्लेम चेक किया जाता है, तब हमारे uan और हमारे क्लेम में सब कुछ करेक्ट होता है, तो हमारा जो भी अमाउंट बनता है उसे हमारे बैंक अकाउंट में सेंड कर दिया जाता है और क्लेम स्टेटस में सेटल लिखा हुआ आ जाता है। पर कुछ केस में जब हमारे क्लेम और हमारे अमाउंट को अप्रूव किया जाता है, उसके बाद हमारे पेमेंट को बैंक में सेंड करने में थोड़ा लेट होता है, तब क्लेम स्टेटस में पेमेंट under process लिखा हुआ आता है। तो जब कोई चेक करता है तब claim status payment under process लिखा हुआ आ रहा है, तो उसी दिन क्लेम सेटल लिखा हुआ आ जाएगा या फिर उसके अगले दिन क्लेम सेटल लिखा हुआ आ जाएगा, क्योंकि एक से दो दिन में पेमेंट under process के बाद पेमेंट को बैंक में सेंड कर दिया जाता है। क्लेम सेटल होने के बाद तीन दिन के अंदर ज़्यादातर लोगों का अमाउंट बैंक में क्रेडिट हो जाता है, कुछ लोगों का दो तीन दिन लेट होता है। लास्ट में बात कर लेते हैं कि हमारा क्लेम को हम सबमिट करते हैं, उसके बाद कब तक हमारा क्लेम को चेक किया जाता है और चेक करने के बाद रिजेक्ट या सेटल किया जाता है। बात करें कोविड नाइन्टीन एडवर्स पारा से विड्रॉवल करने की, तो ज़्यादातर लोगों का क्लेम तीन दिन में सेटल हो जाता है, कुछ ही लोगों का एक या दो दिन लेट होता है। उसके बाद बात की जाए इलनेस एडवर्स पारा और फाइनल विड्रॉवल फॉर्म नाइन्टी और फॉर्म टेन सी की, तो कम से कम दो दिन में होता है और ज़्यादा से ज़्यादा एक महीना भी हो जाता है क्लेम सेटल होने में। एक महीने बाद भी क्लेम सेटल ना हो तो pf ग्रीवेंस रजिस्टर करे। अगर सभी का क्लेम लेट सेटल हो रहा है और आपका क्लेम करने के दस दिन बाद या पंद्रह दिन बाद ही आप ग्रीवेंस रजिस्टर कर लोगे, तो ग्रीवेंस भी कुछ दिन under process शो होगी या फिर रिप्लाई मिलेगा तो उसमें भी यही बताया जाएगा कि कुछ दिन बाद इंक्वायरी करे। अगर ज़्यादातर लोगों का क्लेम डिले हो रहा है, लेट हो रहा है, तो आप भी कुछ दिन वेट ही करें। तो इस तरह की और भी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे।